मातरम स्टूडेंट्स, आज हम लर्न करेंगे आपकी जियोग्राफी के पोर्शन का chapter India, location, border area and physiography, यानी कि हमारे भारत का पृथ्वी पे स्थान, उसकी सीमा, उसका विस्तार और उसका भूपृष्ठ, यानी कि भारत में कौन-कौन से उसकी जो लैंड है ना, इसके फिजिकल फॉर्मेशन है, लाइक माउंटेन्स है, प्लेट्यूज है, डेजर्ट है, प्लेन्स है, उन सब के बारे में। You have learned about the location, border area and physiography of Gujarat in class 6. Now we will learn about India. अभी क्लास 6 में हमने गुजरात की location, border area and physiography के बारे में लर्न किया था और इस स्टैंडर्ड में हम लर्न करेंगे इंडिया के बारे में। तो यहाँ पे एक पॉलिटिकल मैप ऑफ एशिया 7.1 पेज नंबर 34, यहाँ पे एशिया का पॉलिटिकल मैप दिया है और ये है हमारा इंडिया और ये हमारी इंडिया की कैपिटल। यहाँ पे दूसरी जो एशिया में बहुत सारी कंट्रीज़ है उन सब के बारे में भी यहाँ पे लिखा हुआ है। आपको ये मैप स्टडी करना है। साथ ही साथ नीचे हम लर्न करेंगे कुछ filling the blanks, filling the information in the blanks given below about India. India lies between 8.4 north latitudes to 37.6 degree north latitudes and 68.7 degree east latitudes to 97.25 degree north longitudes, यानी कि हमारी भारत का विस्तार है जो उत्तर दिशा में नॉर्थ लेटीट्यूड्स यानी कि, अ, नॉर्थ पार्ट्स में 8.4 डिग्री से 37.6 डिग्री तक आया हुआ है और यहाँ पे 68.7 ईस्टर्न टू 97.25 नॉर्थ लॉन्गिट्यूड्स तक आया है। अभी नीचे फिलिंग द ब्लैंक्स है, India is in the dash of Asia. अभी इंडिया एशिया के कौन से दिशा में है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो लाइक ये है साउथ यानी कि दक्षिण पार्ट, तो ये यहाँ पे हम आंसर लिखेंगे India is in south of Asia. अभी सेकंड है dash is in the east, तो आपको मैप में देखते ही जाना है इंडिया की ईस्ट में कौन सी कौन सी जगह है, तो वहाँ पे आएगा Bangladesh. Dash is in the west, India की वेस्ट में क्या है, Arabian Sea. Dash is in the north, north पे क्या है, Himalaya. Dash is in the south, south में है Sri Lanka. Dash country is in the north west यानी कि वायव्य दिशा, नॉर्थ वेस्ट, वहां पे कौन सी जगह है, पाकिस्तान। अभी जो नेक्स्ट पेज है 7.2 picture number political map of India page number 35। तो यहाँ पे हमें इंडिया का एक पॉलिटिकल मैप दिया गया है। पॉलिटिकल मैप यानी कि यहाँ पे है इंडिया की बॉर्डर, सिटीज और स्टेट एंड कैपिटल्स के बारे में। यहाँ पे आप साइन में देख सकते हो, ये जो साइन है वो इंटरनेशनल बाउंड्री, ये जो साइन है वो स्टेट बाउंड्री है, ये साइन है नेशनल कैपिटल और ये साइन है कैपिटल ऑफ द कंट्री। तो आपको ये मैप भी स्टडी करना रहेगा। नीचे हम लर्न करेंगे पोर्शन है एरिया यानी कि भारत का विस्तार। India extend from Kashmir in the north to Kanyakumari in the south and covers a distance of 3214 kilometre तक। अभी यहाँ पे आपको एक सॉन्ग याद आ रहा है, कश्मीर में तो कन्याकुमारी, इस तरीके का आपने सॉन्ग सुना होगा कहीं पे। यानी कि भारत है ना वो ऊपर तक कश्मीर में, यानी कि नॉर्थ में कश्मीर से नीचे साउथ में कन्याकुमारी तक फैला हुआ है। और कितने किलोमीटर्स का अंतर वो रोक के रखता है, 3214 तक का जो कश्मीर से कन्याकुमारी का डिस्टेंस है, यानी कि इतने किलोमीटर्स का एरिया वो कवर करता है। From north to south it extend from Arunachal Pradesh in the east to Dwarka in the west and covers 2933 kilometre. अभी ईस्ट में वो अरुणाचल प्रदेश, इन वेस्ट में, ईस्ट में वो अरुणाचल प्रदेश एंड वेस्ट में वो द्वारका तक 2933 किलोमीटर तक का एरिया कवर करता है। From east to west the land area of India is approximately thirty two lakh eighty seven thousand two hundred sixty three square metre. अभी भारत का जो पूरा एरिया है ना, पूरा भौगोलिक विस्तार है, तो उसका जो क्षेत्रफल जो हम बोलते हैं वो कितना है, thirty two lakh eighty seven thousand two hundred and sixty three square kilometre. Hence, India is considered as the seventh largest country in the world in terms of land area. यानी कि लैंड के विस्तार की दृष्टि में भारत का जो क्रम है पूरे वर्ल्ड में कितना है, सातवां है, यानी कि seventh. India tapers toward the north and the south and is relatively bordered in the center. There are 28 states, 7 union territories, 1 capital state of India, New Delhi. अभी भारत का जो शेप है ना वो नॉर्थ और साउथ में एकदम नैरो है, और जो सेंट्रल इंडिया है हमारा मध्य भारत वो वहाँ से ब्रॉड है। और यहाँ पे 28 स्टेट्स, 7 यूनियन टेरिटरीज और 1 कैपिटल स्टेट है जो कि है हमारे न्यू दिल्ली। और यहाँ पे आप भारत का पिक्चर देखोगे ना तो आपको इस तरीके का दिखाई देगा कि जैसे ये कश्मीर है, ये हमारे भारत माता का मुकुट है यहाँ पे, फिर हमारे भारत माता का फेस है, फिर यहाँ पे उनका हाथ आता है, फिर एक हाथ में यहाँ पे फ्लैग आता है और दूसरे हाथ से वो आशीर्वाद देते हैं, और साथ ये है नीचे उनके पैर। यानी कि आपने कभी पैट्रियोटिक सॉन्ग में या तो फिर नेशनल फेस्टिवल्स के भारत का फोटोग्राफ टीवी पे या तो फिर किसी बुक में, इंटरनेट पे कहीं पे देखा होगा जिसमें भारत माता खड़ी हुई होती है ना, तो एग्जैक्टली हमारे भारत का मैप, हमारा भारत का नक्शा ऐसा ही है जैसे हमारी भारत माता खड़ी हो, एक हाथ में भारत का फ्लैग लेके और दूसरे हाथ से वो हमें आशीर्वाद देती हो। तो हम बहुत ही लकी है कि हमें ऐसे जगह पे हमारा बोन हुआ है जिसको देख के ही हमें किसी देवी देवता के दर्शन होते हैं। नेक्स्ट पेज पे जाएंगे।
अभी यहाँ आपके लिए एक एक्टिविटी है, make a list of the states and their capitals and union territories of India, यानी कि हमारे भारत के राज्यों के और जो यूनियन टेरिटरीज है, केंद्र शासित प्रदेश, उसके बारे में लिखना है और राज्य के साथ साथ उसकी कैपिटल भी लिखनी है। तो ये एक्टिविटी आपको डेफिनेटली अपनी नोटबुक में करनी है as a homework. Mention the names of the states throughout which the Tropic of Cancer pass. अभी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो हमारे भारत के सेंटर में से गुजरता है, तो वहाँ पे कौन कौन से स्टेट्स उसको रिलेटेड होते हैं वो भी आपको यहाँ पे लिखना है एज अ होमवर्क। अभी है फिजियोग्राफी का पोर्शन, यानी कि भूपृष्ठ, यानी कि हमारे भारत की जो भूमि है उसके कितने स्वरूप है उसके बारे में। The landform of India is not uniform everywhere. On the basis of variations in the landforms, India can be divided into following five physiographic division. यानी कि हमारे भारत की जो ज़मीन है ना, उसकी सरफेस है वो कहीं पे भी एक टाइप की नहीं है, ठीक है। कभी-कभी बहुत हाइट, हाई माउंटेन्स होते हैं तो कहीं किसी फ्लैट फर्टाइल प्लेन्स होते हैं, कहीं पे डेजर्ट होते हैं, कहीं पे रिवर्स होती है, कहीं पे कोस्टल एरियाज होते हैं, कहीं पे प्लेट्यूज होते हैं। तो इस तरीके के भारत को पांच पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है नॉर्थर्न माउंटेन रेंज, दूसरा है प्लेन्स ऑफ नॉर्थ इंडिया, तीसरा है central and Deccan plateaus of India, चौथा है coastal plains, fifth one is island and archipelagos, sixth one is Indian desert. अभी यहाँ पे आपको एक मैप दिया है, यहाँ पे हमें लेजेंड्स यानी कि हमारी जो साइन है या तो फिर सिंबल है उसके हिसाब से आप ये पूरे एरिया को यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे नॉर्थन माउंटेन रेंज आएगी, ऊपर नॉर्थ इंडिया में आएगी नॉर्थन माउंटेन रेंज, उसके बाद यहाँ पे आएगा डेजर्ट, ये पूरा एरिया होगा प्लेट्यू, उसके बाद आएगा प्लेन, उसके बाद होएगा कोस्टल एरिया जो कि दरिया किनारे के नज़दीक होता है, ठीक है। जो ब्लू कलर है वो हिमालयास, येलो कलर है वो ग्रेट प्लेन्स है, जो ऑरेंज जैसा कलर है वो है सेंट्रल हाईलैंड, उसके बाद है पेनिनसुलर प्लेट्यूज, उसके बाद जो डार्क ग्रीन कलर है वो है वेस्ट कोस्ट प्लेन, उसके बाद लाइक लाइट ऑरेंज कलर है वो है ईस्ट कोस्ट प्लेन, और जो ब्लू है वो है द आइसलैंड। ओके, तो ये सारी जगह है, ये है हमारा भारत का थीमेटिक मैप जो कि फिजियोग्राफी भारत की दिखाता है। अभी हम लर्न करेंगे first portion northern mountain range, यानी कि उत्तर की, उत्तर का जो पर्वतीय प्रदेश है, जो पर्वतमाला है उसके बारे में। तो Himalaya is a chain of three mountains and is called Himalaya mountain range. It is the highest mountain range in the world. There was, there are three division of the northern mountains range. अभी हिमालय जो है वो तीन अलग-अलग माउंटेन्स की एक पूरी पर्वतमाला है जो कि वर्ल्ड की सबसे बड़ी पर्वतमाला है और उसको हिमालय की पर्वतमाला भी बोला जाता है। अभी सब हाइट में सबसे बड़ी यहाँ की पर्वतमाला है, क्योंकि हमारे यहाँ पे बहुत ऐसे शिखर है जो कि सबसे बड़े हैं और उसको नॉर्थन माउंटेन रेंज भी बोला जाता है। और उसके थ्री डिविजन्स है, पहला है हिमालय माउंटेन रेंज, दूसरा है हिमालयाज, तीसरा है ईस्टर्न हिमालयाज और पूर्वांचल रेंज। यानी कि हिमालय की पर्वतमाला जो है उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला है हिमालयन माउंटेन रेंज, दूसरा हिमालयाज, तीसरा है ईस्टर्न हिमालयाज और पूर्वांचल रेंज। अभी नीचे हम लर्न करेंगे। There are three distinct and parallel ranges. The northernmost range towards China is known as the Greater Himalayas. Central Himalayas line in the center. The ranges towards India is called Shivalik Range. अभी यहाँ पे जो कुछ तीन पैरेलल रेंजेस है, यहाँ पे जो नॉर्थ मोस्ट जो रेंजेस है ना, जो चाइना की साइड है, तो वहाँ वो है ग्रेटर हिमालयास, जो उसके बाद है सेंट्रल हिमालयास जो कि सेंटर में है, और तीसरा है छोटी हिमालय रेंज जो कि है शिवा, जिसका नाम है शिवालिक रेंज, जो कि हमारे इंडिया की ओर आ रही है। अभी यहाँ पे आपको पेज नंबर थर्टी सेवन पे सेवन पॉइंट फोर का जो मैप है, seven point four India mountainous region, यहाँ पे जो पर्वतमाला है ना, उसका यहाँ पे हमें मैप दिया गया है, mountain ranges of Himalaya. Mount Godwin Austen peak of India is eight thousand six hundred eleven meters high. It lies in the Karakoram range. यानी कि यहाँ पे हमें एक शिखर का नाम दिया है माउंटेन गुडविन ओस्टिन। एमटी का मीनिंग होता है माउंटेन, ओके, उसको शॉर्ट फॉर्म में लिखा है एमटी। माउंटेन गुडविन ओस्टिन शिखर है जो भारत का ऊंचा शिखर है, जिसकी ऊंचाई है 8611 मीटर्स और वो है काराकोरम रेंज में। उसके बाद है माउंटेन एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई है 8948 metres, is the highest peak in the world which is located in Himalaya range in Nepal. अभी पूरे वर्ल्ड की सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? माउंट एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई है 8848, यानी कि यहाँ पे थ्री एट से जिसके बीच में फोर है। आपको इसको याद रखना है तो आप याद सकते हो, पहले 8848, ओके, आपको इसको याद रखना है तो आप याद रख सकते हो लाइक 8848, ओके। तो ये हमारे भारत का सबसे बड़ा शिखर है जो कि नेपाल में आया है और वो हिमालय रेंज में आया है। अभी है कांचनजंगा, जो भी एक पर्वत का नाम है, एक शिखर का नाम है, जिसकी ऊंचाई है 8580 मीटर्स। उसके बाद है नंदा देवी 7817 मीटर्स एंड बद्रीनाथ जिसकी हाइट है 7138 metres are high peak located in the mountain region of the Himalayas in India. अभी इंडिया में कौन से तीन बड़े, अभी ये जो है ना माउंट एवरेस्ट जो कि आया है नेपाल में, ठीक है, तो इंडिया में कौन सा बड़ा माउंट है तो कि कांचनजंगा, नंदा देवी, बद्रीनाथ, ये सारे शिखर जो है वो भी बहुत ऊंचे हैं, वो आए हैं हमारे इंडिया में। अभी 1.2 है mountainous region of western Himalayas, यानी कि हिमालय के जो डूंगरार प्रदेश है वो पूर्व में है, उसके बारे में लर्न करना है।
The western part of the Himalayas is a mountainous Patkai and Lushai, very high hills from parts of the eastern Himalayas, whereas Garo, Khasi, Jaintia and Naga are the not so high hills from parts of the southern Himalayas from the east-west direction. अभी हिमालय का जो ईस्ट पार्ट है ना, हिमा माउंटेन रेंज का, वो भी डूंगरों वाला ही है, वो भी शिखरों वाला ही है। वहाँ पे पटकाई और लुसाई की एक माउंटेन रेंज आई हुई है, डूंगराल एरिया है जो कि बहुत ही ऊंचे है। और साथ ही साथ है दूसरे है ईस्टर्न पार्ट्स में जो कि है गारो, खासी, जैंतिया, नागा, ये सारे शिखर भी वहाँ पे आए जो कि जिसकी हाइट उतनी नहीं है, वो थोड़े छोटे शिखर है। अभी नीचे हमें लर्न करना है दूसरा पोर्शन जिसका नाम है the plains of North India. अभी यहाँ पे 7.5 वाला मैप जो है इंडिया का, प्लेन्स ऑफ इंडिया का, यहाँ पे हमें इंडिया के मैप दिखाई देते हैं और उत्तर भारत के मैदानों के बारे में हमें लर्न करना है। तो ये जो पूरा कलर है ना, वो जो ब्राउन चॉकलेट कलर जैसा कलर है वो है पूरा प्लेन्स के लिए, ठीक है। आप यहाँ पे मैप में देख सकते हो। The plains of the south of the northern mountain range are formed by alluvium brought by the Himalayas and peninsular rivers. They cover the vast area of northern India. That is why they are known as the plains of North India. अभी जो नॉर्थ के जो मैदान प्रदेश है ना, वो उत्तर भारत में जो बड़ी बड़ी महानदी है ना, वो उससे जो कांप निकलता है ना, क्योंकि वहाँ पे उत्तर भारत में नदियाँ भी बहुत बड़ी है, तो जहाँ पे नदियाँ होती है वहाँ पे एलुवियम यानी कि इसका मीनिंग होता है कांप, जो कि ज़मीन को बहुत ही फर्टाइल बनाता है। तो वहाँ पे उससे बना हुआ है उत्तर भारत के मैदान, और ये उत्तर भारत के बहुत सारा एरिया कवर्स करता है, इसलिए उसको नॉर्थन प्लेन्स या तो फिर the plains of North India भी बोला जाता है। The plains made by rivers are so vast that is one of the largest plain in the world formed by the rivers. Due to vastness of this plain, it is one of the most prosperous and populated area of India. अभी ये जो नॉर्थ इंडिया का प्लेन है ना, ये जो सारे मैदान है ना, उसकी जो तुलना है ना, उसकी जो उसका समावेश है ना, वो दुनिया के बहुत ऐसे नदियों से बने हुए कुछ मैदान हैं उसमें होती है, यानी कि ये बहुत ही फेमस जगह है। और साथ ही साथ ये को एकदम यहाँ की ज़मीन एकदम फर्टाइल होती है ना, और ये बहुत ही बड़े-बड़े मैदान है, इसलिए यहाँ पे बहुत सारी समृद्धि और साथ ही साथ बहुत सारी पॉपुलेशन भी है। अभी नेक्स्ट पेज पे आपको एक इंडिया के रिवर और उसके लेक के बारे में एक मैप दिया गया है और यहाँ पे आपको लिखना है rivers flowing from Himalayas. Himalayas से नदियाँ आती है ना, उसके बारे में तो यहाँ पे टोटल टेन रिवर्स इंक्लूड करनी है आपको, जो कि आपको मैप में से देख के यहाँ पे लिखना है। तो मैंने यहाँ पे लिखा है इंडस, सतलुज, गंगा, यमुना एंड गोमती। बाकी की जो रिवर्स है ना वो आपको यहाँ से फाइंड आउट करके लिखना है। और दूसरा है यहाँ पे जो सरोवर है, यहाँ पे आपको ये साइन दिखाई देगी जो रेड पिंक लाइक है वो है लेक की साइन। तो आप मैप में कहीं पे भी लेक को ढूंढ सकते हो। तो यहाँ पे मैंने लिखा है वुलर, दाल, सांभर एंड नैनीताल। अभी दाल सांभर जो है ना वो दाल संभार नहीं है जो आप डोसे के साथ खाते हो, इडली के साथ खाते हो, है ना। दाल जो कि दल, इसको दल ऑल्सो, दल जो है वो एक सरोवर है और जो सांभर है ना वो भी एक सरोवर है। अभी नीचे का पोर्शन हम लर्न करेंगे, central and Deccan plateaus of India. अभी हमें मध्य भारत और दक्षिण भारत के उच्च प्रदेश के बारे में भी लर्न करना है। सेंट्रल एंड दक्कन, इसको डिकेन ऑल्सो, आप इसका प्रोनाउंसिएशन एज ए दक्कन या तो फिर एज ए डिकेन, ठीक है, ऐसे भी कर सकते हैं। और यहाँ पे प्लेट्यूज का मीनिंग होता है उच्च प्रदेश, उसके बारे में हम लर्न करेंगे। The central and Deccan plateaus lies to the south of the plains of North India. They are spread like a triangle surrounded by water bodies on three sides, so it is called a peninsula. It is the oldest landmass made up of rocks. अभी ये जो एरिया है ना वो तीनों साइड से वाटर बॉडीज से भरा हुआ है, साथ ही साथ वो ऊपर और नीचे की ओर, नीचे की ओर थोड़ा सा नैरो है और साथ ही साथ ऊपर जाते हुए वो थोड़ा सा ब्रॉड होता जा रहा है, इसीलिए उसको पेनिनसुला यानी कि द्वीपकल्पी बोला जाता है। और ये बहुत पुराने जो लैंडमास होते हैं ना उससे बना हुआ है। The rift valleys of Narmada and the Son rivers are located in the plateau. अभी ये जो एरिया है ना यहाँ पे बीच में जो नर्मदा और जो सोन नदी है ना उसकी खीन आई हुई है। This plateau is further divided into two parts, Malwa plateau to the north and Deccan plateau to the south. अभी ये जो नदियां हैं ना ये, ये प्लेट्यू को तीन दो पार्ट में डिवाइड करती है। जो नॉर्थ साइड है ना वो है मालवा प्लेट्यू और जो साउथ साइड है ना वो है Deccan plateau. Okay, the soil in this plateau is not very fertile but because it it is black This area yield a variety of crops and also a treasure house of many minerals. अभी ये जो जगह है ना यहाँ पे जो सोइल है ना वो बहुत ही फर्टाइल है, ठीक है, और यहाँ पे बहुत सारा एलुवियन तो नहीं है लेकिन उसका कलर ब्लैक है और ब्लैक सोइल जो होती है ना वो फार्मिंग के लिए, ठीक है, मिनरल्स के लिए बहुत ही लाभदायक होती है। तो यहाँ पे ब्लैक सोइल है जो अलग-अलग टाइप्स के क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए और साथ ही साथ किस बहुत सारे टाइप्स के मिनरल्स के लिए बहुत ही समृद्ध जगह है और इसको खनिजों का भंडार भी बोला जाता है। तो यहाँ पे हमने इंडिया के तीन पोर्शन के बारे में लर्न किया। दूसरा है coastal plains, island and desert के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में लर्न करेंगे। ओके, वंदे मातरम।